आमन भारत में ज्यान धार्मिक अनुष्ठानों और पुरोहित कार्यों से जुरा एक समाजिक समू है वे अपनी उत्पत्ति वैदिक सभ्यता से जोडते हैं और परमपरागत रुप से उन्हें सुरवच्च जाती माना जाता है छेत्रिये और बेवसाइक भेदों के अधार पर ब्राहमनों के विधिन उपसमू है जिनमें से प्रतेक के अपनी रिती रिवाज और प्रताये हैं इसी कलम में हम यहाँ जानेंगे कि दस प्रकार के ब्राहमन कौन कौन से है इस वीडियो के मुख विसे पर बात करने से पहले ब्राहमनों के उत्पत्ती के बारे में जानना अविस्तक है रिगवेद के पुरुष सुक्त करुसार ब्राहमन छत्रिये वैस और सुद्र क्रमस विराट पुरुष के मुख बुजा जंगा और पैर से उत्पन हुए इस तरह से ब्राहमन एक वर्ण के रूप में अस्टित्त में आए हमनौत पती मारतंड नाम गरंथ में कहा गया है कि प्रारम में सभी ब्राहमन एक थे उनमें कोई बिभाजन नहीं था समय के साथ छेदरी और ब्योसाईक भेदो के अधार पर ब्राहमन समुदाय के भीतर विभिन उपसमू उबने इन समुदाय के अपने विशेश रितिरी वाद प्रताय और संस्रितिक पहचान है आई अब जानते हैं दस प्रकार के ब्राहमन कौन कौन से हैं विरहद ब्राहमन समुदाय मुक्रुप से दो प्रमुक समुधों में विभाजित है पंच गौर और पंच द्रविर ब्राहमनों के पंच गौरा और पंच द्रविर समुधों में पांच पंच ब्राहमन समुदाय सामिल है दस प्रकार के ब्रहामन उपसमूह बनाते हैं दस प्रकार के ब्रहामनों का संश्यप्त विवरन ये है पंच गौर राज तारंगनी कस्मीरी ब्रहामन विद्वान कलहन द्वारा 12. स्थापदी इसापुरूप के आज़ पास लिखा गया एक इतिहासिक क्रोनिकल है पारस्वत काने कोबज गौर उतकल और मैथिन पंच द्रवीर कलहन की राज द्रंगनी के नुसार निम्लिखित पांच ब्रहामन समदायों को पंच द्रवीर के रूप में वर्गिग्रत किया गया है जो इस ग्रंद के नुसार विंद के दक्षिन में रहते हैं करनाटक, करनाटका ब्रहामन, तैलंगा, तैलगू ब्रहामन, द्रवीर, तमिलनाडू और के रलके ब्रहामन, महराष्ट का, मराष्ट्रिय ब्रहामन, और गुर्जर, गुजराती, मारवारी और मेवारी ब्रहामन